All, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं एक collective pick a card reading करने जा रही हूँ। ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। आज की वीडियो का टॉपिक है कि क्या आपको आपके PARTNER की WAIT करनी चाहिए या आपको MOVE ON कर लेना चाहिए। ओके, इस चीज़ के लिए आपके पास दो ऑप्शंस हैं, एक ये ऑरेंज कलर का क्रिस्टल है और एक ये ब्लैक कलर का क्रिस्टल है। आपको दोनों पाइल्स में से कोई भी एक पाइल सिलेक्ट करनी है। क्रिस्टल सेलेक्ट आप कैसे करेंगे, आप दोनों क्रिस्टल्स को ध्यान से देखिए। अगर क्रिस्टल सिलेक्शन में प्रॉब्लम हो रही है तो वीडियो को यहीं पॉज कर सकते हैं। दोनों क्रिस्टल्स को देखने के बाद आप अपनी आईज़ क्लोज कर लीजिए सात सेकेंड्स के लिए, और उसके बाद जो भी क्रिस्टल आपको दिखता है आप वो वाला क्रिस्टल वाली फाइल आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, कलर के बेस पर क्रिस्टल की सिलेक्शन नहीं करनी है। मीन्स अगर ब्लैक कलर आपका फेवरेट है तो आप ब्लैक कलर की पाइल सेलेक्ट करें, ऐसा आपको नहीं करना है। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन है पाइल सिलेक्शन में तो आप दोनों पाइल्स की रीडिंग को देख सकते हैं। सो ऑरेंज कलर का जो क्रिस्टल है that will be pile number one, और ये जो ब्लैक कलर का क्रिस्टल है that will be pile number two. तो हम देखते हैं कि ऑरेंज कलर का क्रिस्टल जिन्होंने चूज़ किया है, क्या उन्हें अपने PARTNER का WAIT करना चाहिए कि MOVE ON कर लेना चाहिए? What are the energies? क्या आपको अपने PARTNER का WAIT करना चाहिए कि आगे MOVE ON कर लेना चाहिए? तो जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है, देखिए, I am sorry, देखिए जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है, आप और आपके PARTNER बहुत ही कंफ्यूज्ड हैं, बहुत ही ज़्यादा ऐसे क्रॉस रोड्स पर हैं, नहीं समझ आ रहा है। आपको क्यों नहीं समझ आ रहा है वो मैं बताती हूँ। आपके जो PARTNER है ना, उनका बिहेवियर अचानक से बदला, जिसकी वजह से या तो वो आपके साथ no contact situation में हो गए या उनका बिहेवियर आपकी तरफ बदलने लगा, जिसकी वजह से आप दोनों एक दूसरे से सेपरेट होते जा रहे हैं या हो गए हैं। तो आपको उनका ये बदला हुआ बिहेवियर नहीं समझ आ रहा है और आपके PARTNER ऐसे हैं कि वो आपकी तरफ टर्न नहीं कर पा रहे हैं। इसका रीज़न ये है कि आपके PARTNER ब्लैक मैजिक एनर्जीज़ में हैं, नेगेटिव एनर्जीज़ में हैं, ऐसी एनर्जीज़ में हैं जिससे वो बाहर को नहीं निकल पा रहे हैं। ये जो ब्लैक मैजिक वाली जो चीज़ मैं बोल रही हूँ ना, इसका मतलब ये नहीं है कि वो सब कुछ जानबूझकर कर रहे हैं। ये किसी के तरफ से उनके ऊपर इम्पोज किया गया है, लगाया गया है। ओके, तो आपके PARTNER अभी भी उन्हीं एनर्जीज में हैं, उन्हें होश नहीं आ रहा है, वो आपकी तरफ को नहीं बढ़ पा रहे हैं। उनका दिल करता है अंदर से, लेकिन वो नहीं बढ़ पा रहे हैं आपकी तरफ को। और इंस्टेड वो क्या करते हैं, उन्होंने किया भी क्या है, उन्होंने आपको बैक स्टैब किया है। और कोई ऐसा आपका करीबी इंसान है जिसे आप जानते हैं, जिसने इस तरह से आपके PARTNER का बिहेवियर चेंज कर दिया है, या फिर कोई एक ऐसा इंसान है जो आप जिसको जानते हैं, मीन्स आप उसे बाय नेम जानते हैं, या फिर आपको पता है कि वो इंसान कौन सा है जो आपके रिश्ते से खुश नहीं है। ओके, और इस वजह से आपका रिश्ता कहीं ना कहीं आइसोलेटेड हो गया है। आप अपनी जगह पर आइसोलेटेड हो गए हैं, वो अपनी जगह पर आइसोलेटेड हो गए हैं, वो आपको देखना नहीं चाहते हैं। आपके PARTNER की जो एनर्जी है वो बहुत बुरी तरह से बदल चुकी है। आपके PARTNER जहां हर टाइम आपकी केयर करते थे, वो आपको देखना सुनना हमेशा पसंद करते थे, आज उन्होंने आपको ब्लॉक कर रखा है और वो आपकी तरफ बिल्कुल भी टर्न नहीं हो रहे हैं। ओके, तो आप भी कहीं ना कहीं अपने आप को अंदर से टूटा हुआ महसूस कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपके कुछ हेल्थ इश्यूज भी हो रहे हैं और आपके PARTNER के भी हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं। जब भी कोई ऐसी नेगेटिव एनर्जी किसी इंसान के ऊपर होती है तो उसकी हेल्थ पर डेफिनेटली फ़र्क पड़ता है और ये फ़र्क बहुत जल्दी जल्दी दिखना शुरू हो जाता है। ओके, आपके PARTNER आपसे अगर बात करते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा डिफेंसिव हो गए हैं। वो बिल्कुल भी इस चीज़ को नहीं समझते हैं कि आप उन्हें क्या कहना चाहते हैं। अगर आप उन्हें कुछ भी बताते हैं, कुछ भी कहना चाहते हैं, तो वो अपना पॉइंट प्रूफ करने लग जाते हैं। वो बिल्कुल इस बात पर ध्यान नहीं देते हैं कि आप उनकी बेटरमेंट के लिए कह रहे हैं, आप उनकी भलाई के लिए कह रहे हैं। उनके लिए आज के टाइम पर अगर देखा जाए तो आप एक एनिमी टाइप उन्हें फील होते हैं। आपके PARTNER आपके बारे में सोचते हैं तब जब वो अलग होते हैं, ठीक है। जब वो खुद इन चीज़ों से इरिटेट हो जाते हैं ना, तो जब वो खुद पेनफुल एनर्जीज में होते हैं तब वो कहीं ना कहीं बैठकर आपके बारे में सोचते हैं, तब उन्हें आपके साथ बिताए हुए पल याद आते हैं, तब वो कुछ पॉइंट आपके साथ क्लियर करना चाहते हैं, लेकिन थोड़े टाइम के बाद फिर ये एनर्जी उनके ऊपर हावी हो जाती है, जिसकी वजह से वो आपको कुछ कह नहीं पाते हैं, कुछ समझ नहीं पाते हैं। और आपके PARTNER, अगर आपकी उनसे बात होती है ना और आप किसी मुद्दे पर बात करते हैं तो वो एक पॉइंट पर आपके साथ एग्री हो जाते हैं और थोड़े ही टाइम के बाद उसी चीज़ से बदल जाते हैं। उनका ये बदला हुआ जो नेचर है ना, आपको समझ नहीं लग रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है। आप उनका इंतज़ार कर रहे हैं, आप साइलेंट हैं, आप सोच रहे हैं कि वो वापस आएंगे। जब तक या तो वो खुद अपने ऊपर काम करें, अगर वो खुद अपने ऊपर काम नहीं कर रहे हैं तो जब तक आप उनके ऊपर काम नहीं करेंगे आपके PARTNER वापस नहीं आ सकते हैं। जो ये सिचुएशन बनी हुई है, जिन्होंने ये पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है, तो ये कम्प्लीटली यहाँ पर दिख रहा है कि ये आपका ऑप्शन है। अगर आप उनसे बेइंतहा प्यार करते हैं तो आप उनकी हीलिंग कीजिए या हीलिंग करवाइए। अब आप मुझसे पूछेंगे मैम हीलिंग कैसे करनी है, तो एक बात को समझिए, हीलिंग जो है ना उसके लिए आपकी खुद की एनर्जीज भी बहुत हायर चाहिए अगर आप उनकी हीलिंग करना चाहते हैं तो। और यहाँ पर जिस तरह के रिलेशनशिप या इस चीज़ पे मैंने कार्ड्स निकाले कि आपको WAIT करना चाहिए या MOVE ON करना चाहिए, यहाँ पर जो चीज़ें नज़र आ रही हैं उसके अकॉर्डिंग आपकी एनर्जीज उतनी हायर मुझे नहीं नज़र आ रही हैं, तो उसकी वजह से आप हीलिंग नहीं उनकी कर पाएंगे। अगर फिर भी आप चाहते हैं कि खुद हीलिंग करनी है तो आप मेरे चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको हीलिंग वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तब आप उनकी हीलिंग कर सकते हैं। द अदर थिंग, अगर आप खुद नहीं करना चाहते आप मुझे कांटेक्ट कीजिए, मैं स्पिरिचुअल हीलर हूँ, मैं आपकी इस चीज़ में मदद कर सकती हूँ। अगर आप अपने PARTNER से सच में प्यार करते हैं और उन्हें अपनी वापस अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं तो ओके। और हीलिंग कभी भी फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होती है, बिकॉज इसमें एनर्जी का एक्सपेंडिचर रहता है। ओके, मेरी साइड से अगर एनर्जी जा रही है मुझे ऑब्वियसली ये पेड होता है। ओके, तो यहाँ पर टू ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। आपने इस रिश्ते को लेकर बहुत बड़े-बड़े ड्रीम्स देखे हैं, आपको अभी आप बहुत पॉजिटिव हैं इस चीज़ को लेकर कि आपका रिश्ता ठीक हो जाएगा, लेकिन आपको जो बेसिक कॉज है ना वो समझ नहीं आ रहा है कि ये क्यों हो रहा है। आप जब भी बात करते हैं आपके PARTNER से तो आप दोनों के बीच में सिर्फ लड़ाई झगड़ा ही होता है। आपके लिए अभी पॉइंट, इस पॉइंट पर रिश्ते को समझना बहुत मुश्किल हो रखा है। आपकी ज़िंदगी इस रिश्ते की वजह से कहीं ना कहीं अपसाइड डाउन हो रखी है। तो यहाँ पर कार्ड्स देखते हुए मुझे एक चीज़ बहुत इजीली मैं बता सकती हूँ आपको कि ये जो दोराहा है ना, इसमें चॉइस आपकी अपनी है। आप अपने प्यार को वापस लाना चाहते हैं तो आपको काम करना होगा। आपको ऐसा लगता है कि ये सिचुएशन कभी ठीक नहीं हो सकती, आप इसके ऊपर काम नहीं कर सकते, आपको ये चीज़ समझ नहीं आ रही है, तो आप MOVE ON कर जाइए, बिकॉज आपके PARTNER विदाउट हीलिंग ठीक नहीं होंगे। ओके, ये लड़ाई झगड़े की एनर्जी, ये फ्रस्ट्रेशन की एनर्जी, ये सारी एनर्जी चलती जाएगी। द अदर थिंग इज, यहाँ पर साइलेंस का कार्ड है।
आपका रिश्ता और आप दोनों अपने अपने लेवल पर कहीं शांत हो गए हैं। मीन्स आपको इस रिश्ते की ना एक्चुअल सिचुएशन क्या है वो समझ नहीं आ रही है और आपको इसके बारे में जानने के लिए या तो मेडिटेट कीजिए तो आपको पता लगेगा कि क्या एक्चुअल चीज़ है, नहीं तो आज रीडिंग से आपको डेफिनेटली गाइडेंस मिलने वाली है। आपके रिश्ते की प्रॉब्लम ही ये है कि आपको इस रिश्ते की एक्चुअल सच्चाई नहीं पता है और अगर आपको पता लगती भी है तो आप उस चीज़ को निगलेक्ट कर देते हैं। आपको ऐसा लगता है वक्त के साथ सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी, लेकिन you are wasting your time. ऐसे नहीं होने वाला है because ये चीज़ उनके ऊपर बहुत इंटेंस है। पहला कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स का card. Okay, the other thing, चीज़ों को समझते हैं। मैंने कहा ना कि आपको समझ आ रहा है, आपको गाइडेंस मिलती है, आपको डिवाइन गाइड करते हैं कि आप इस सिचुएशन से अपने रिश्ते को कैसे निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप समझते सब कुछ है, आपको गाइडेंस मिल रही है, लेकिन ये पिंजरा तोड़कर आप खुद ही बाहर नहीं आना चाहते। अगर आप मैच्योरिटी से काम लेते हैं, आप अपनी सूझबूझ से काम लेते हैं, आप डिवाइन के पाथ पर चलकर डिवाइन से हेल्प सीख करते हैं, मैच्योर होकर इस रिश्ते को संभालते हैं, तो डेफिनेटली आप एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहने वाले हैं। मीन्स आप दोनों की एक दूसरे की ज़िंदगी के अंदर पार्टिसिपेशन स्टार्ट हो जाएगी जो कि अभी नहीं दिख रही है। आप दोनों की ज़िंदगी अलग-अलग ट्रैक्स पर चल रही है, ये पार्टिसिपेशन, ये कॉन्टैक्ट की सिचुएशन ही नहीं बन पा रही है। और अगर आप एक दूसरे के साथ रहते हैं तब भी कहीं एक साथ रहते हुए भी रिश्ते में अकेला अकेला फील करते हैं, एक दूसरे के साथ अच्छी पार्टिसिपेशन यहाँ पर नज़र नहीं आती है। ओके, तो मैच्योरिटी से काम लीजिए। ओके, इस रिश्ते को लेकर आप बहुत बर्डन फील करते हैं। आपको इस रिश्ते में कभी तो ऐसा लगता है कि चीज़ें अच्छी हो रही हैं और उसके बाद अगर दो परसेंट लगता है कि चीज़ें ठीक हो जाएंगी तो उसके बाद ट्वेंटी परसेंट ऐसा फील होता है कि रिश्ता ठीक नहीं हो पाएगा। ये बर्डन बढ़ता जा रहा है, दिन पर दिन ये बर्डन बढ़ता जा रहा है। और अगर इस बर्डन को रिलीज़ करना चाहते हैं तो रोशनी की तरफ को चलिए। रोशनी की तरफ को अगर बढ़ेंगे, एडवेंचर के पाथ पर चलेंगे, जो पाथ आपको नहीं पता, आप अगर आप उस पाथ पर आगे की तरफ को बढ़ेंगे तो डेफिनेटली इस रिश्ते को आप सक्सेसफुल होता देख सकते हैं, क्योंकि बॉटम ऑफ द डेक पर वी आर द वर्ल्ड का कार्ड है। आप दोनों एक साथ दोबारा आ सकेंगे, आप दोनों एक दूसरे के साथ बात कर पाएंगे। मैं आपको एक चीज़ बताना, ओ ग्रेट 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 ग्रेट, मुझे यहीं पर अपनी बात रोकनी पड़ी। बॉटम ऑफ द डेक के कार्ड के नीचे सक्सेस का कार्ड है। अगर आप डेफिनेटली इस सिचुएशन को समझते हैं, मैच्योरिटी से एक्ट करते हैं, अपने PARTNER की हीलिंग करते हैं या हीलिंग करवाते हैं, तो डेफिनेटली आपका रिश्ता सक्सेसफुल होगा, आपके ड्रीम्स पूरे होंगे। वी आर द वर्ल्ड के कार्ड के नीचे सक्सेस का कार्ड है, लेकिन क्यों नहीं हो पा रहा? See one more card, laziness का कार्ड है। आप चीज़ों को समझते हुए भी चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं। आप सोच रहे हैं चीज़ें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी, ऐसा नहीं है। अगर आपको यूनिटी में आना है तो डेफिनेटली आपको अपने PARTNER को हील करना होगा और ये रिश्ता एक सक्सेसफुल रिश्ता बन सकता है। तो अभी जो ये क्रॉस रोड की बात है, इसमें आपको ये क्लैरिटी मिलती है इस रीडिंग से कि अगर आप दोनों पाथ में से एक पाथ चूज करते हैं तो आपको इस क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा। दो पाथ क्या है? अगर तो आप हीलिंग के पाथ पर जाना चाहते हैं तो आपका ये रिलेशन बच जाएगा। अगर आप नहीं जाना चाहते तो ये रिलेशनशिप नहीं बचेगा, आपको फिर मूव ऑन कर जाना चाहिए अगर आप किसी भी नए रास्ते पर चलने के लिए तैयार नहीं हैं। ओके, अगर पॉजिटिव एनर्जीज होती हैं ना, अगर एक्यूरेसी है, अगर एनर्जी है, एक सेल को भी अगर आप देखें ना तो उसमें एनोड कैथोड दोनों होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल दोनों होते हैं। एनर्जीज अगर पॉजिटिव हैं तो नेगेटिव एनर्जीज भी होती हैं और वो सब एनर्जीज यहाँ पर आपके PARTNER के लिए नज़र आ रही हैं। आपके PARTNER इस टाइम अपने होश में नहीं है, वो जो कुछ भी कर रहे हैं वो किसी इन्फ्लुएंस के अंडर कर रहे हैं, तो आप उनसे कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वो आपकी बात को समझेंगे? ठीक है। और ये जो बॉटम कार्ड है इसमें ये है कि हर एक मूवमेंट के साथ यूनिवर्स आपको सही रास्ते पर लाने की कोशिश कर रहा है। यूनिवर्स की तरफ से आपको ऐसे सिग्नल्स आ रहे हैं जिससे कि आपकी इंट्यूशन स्ट्रांग होती जा रही है। आपको खुद को पता है कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या चल रही है, लेकिन आप उस चीज़ को समझना नहीं चाह रहे हैं। तो आप उस चीज़ को समझिए, तभी आप एनर्जी ऑफ लव जो है उसको एक्सपीरियंस कर पाएंगे। आपकी जो थिंकिंग प्रोसेस है वो राइट डायरेक्शन की तरफ को होना चाहिए और यूनिवर्स इस चीज़ के लिए आपकी पूरी हेल्प कर रहे हैं, आपको वैसे सिग्नल प्रोवाइड कर रहे हैं। So this is the reading for pile number one people. आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप या तो खुद काम कीजिए या आप मुझे कांटेक्ट कीजिएगा। ओके, और नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रीडिंग कैसे लगी जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है। आप मेरी रीडिंग को, मेरी वीडियो को अगर पसंद करते हैं तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो शायद इस तरह की किसी प्रॉब्लम में हो, उन्हें भी हेल्प मिल पाएगी इस वीडियो से। ओके, सो लेट्स सी जिन्होंने पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है। तो पाइल नंबर टू है this black crystal. Okay, bottom card देखते हैं। Happiness is my birth right. Wow, कितना ब्राइट कार्ड है, येलो कार्ड।
ओके, तो जिन्होंने पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है, लेट्स सी कि आपके लिए क्या एनर्जी निकल कर आती है। सो लेट्स सी कि जिन्होंने पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है उनके लिए क्या रीडिंग निकल कर आई है। देखिए, आप इस टाइम पर बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हैं, आप इस रिश्ते को खोना नहीं चाहते हैं, लेकिन आप बड़े इनडिसिसिव हैं। आपको समझ नहीं आ रहा है कि सिचुएशन कैसे टर्न होगी, कैसे चेंज होगी, क्या होगा। आपको इस चीज़ के बारे में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको समझ नहीं आ रही हैं। आपने अपने अराउंड कुछ ऐसी वॉल्स खड़ी कर ली हैं जिसकी वजह से आपको खुद को डर लग रहा है। आप कॉन्फिडेंट नहीं हैं कि ये रिश्ता चलेगा कि नहीं चलेगा। आप इस रिलेशनशिप में अपनी कमांड बनाना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि ये रिलेशनशिप आपके अकॉर्डिंग चले, बट ट्रस्ट मी, आपकी इंट्यूशंस इस टाइम पर बहुत हाई हो चुकी हैं क्योंकि शायद आपने बहुत वक्त अकेले में बिताया है और इस रिश्ते को लेकर जो आपको डर लग रहा है ना, वो आपकी इंट्यूशंस पर हावी हो रहा है, क्योंकि आपका डर ये कह रहा है कि ये रिश्ता कभी ठीक नहीं होगा, लेकिन आपकी हायर सेल्फ ये जानती है कि ये रिश्ता ठीक होगा और डेफिनेटली ये रिश्ता ठीक होगा। आप जानते हैं इस चीज़ को। ओके, आप आगे मत मूव कीजिए, आप अपने PARTNER की WAIT कीजिए। इसका रीज़न बताती हूँ कि क्या चीज़ है। आपका रिश्ता आपके अकॉर्डिंग ही कुछ टाइम में चलने लगेगा, डेफिनेटली चलने लगेगा। यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आपके PARTNER बहुत जल्दी कम्युनिकेट आपसे करने वाले हैं और जो लोग मैरिड हैं और उनके पार्टनर्स उनसे दूर हैं वो लोग तो निश्चिंत हो जाएं क्योंकि आपके PARTNER आपकी ज़िंदगी में वापस आने वाले हैं। इस चीज़ से आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप एक ही घर में रहते हैं फिर भी कुछ मन मुटाव है, एक घर में रहते हुए भी खुद को बहुत अकेला फील करते हैं, तो उनके लिए भी ये चीज़ है कि आपका रिश्ता अब एक फर्टाइल डायरेक्शन में मूव करेगा। तो आपको थोड़ा सा सब्र रखने की ज़रूरत है। आपके रिश्ते में बहुत पॉजिटिव चेंजेस दिखाई दे रहे हैं। ओके, आपके रिश्ते को एक नई डायरेक्शन मिलने वाली है। आप शायद आपके PARTNER ने भी खुद के ऊपर काम किया है, तो आपको ऐसा लग रहा है कि आपके PARTNER शायद वापस नहीं आएंगे क्योंकि वो कुछ टाइम अकेले में स्पेंड कर रहे हैं, वो कुछ टाइम इनर वर्क के ऊपर स्पेंड कर रहे हैं। हो सकता है कुछ लोगों के PARTNER उनके करियर के ऊपर टाइम स्पेंड कर रहे हों और आपको लग रहा है कि वो अपनी ज़िंदगी में ही बिज़ी हो गए हैं, जबकि ऐसा नहीं है। आपके PARTNER डेफिनेटली आपकी तरफ को आएंगे और ये चलते वक्त के साथ कुछ आपको ऐसा पॉजिटिव अचानक से देखने को मिलेगा कि अचानक से किसी भी दिन आपके PARTNER आपको कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर इस तरह की एनर्जी है और ये रिश्ता बहुत ही अच्छा रिश्ता होने वाला है। इस रिश्ते में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी।
तो डेफिनेटली यहाँ पर आंसर आ जाता है हमारे पास इस बात का कि आपको WAIT करना चाहिए कि MOVE ON कर लेना चाहिए। तो डेफिनेटली आपको आपके PARTNER की WAIT करनी चाहिए, वो आपको हंड्रेड परसेंट वाली कमिटमेंट देंगे। बहुत ही फोकस्ड तरीके के साथ अब आपके PARTNER आपसे ये रिश्ता निभाएँगे। ओके, आप दोनों एक दूसरे को स्टेबल करेंगे, आप दोनों स्टेबिलिटी की एनर्जीज में आ जाएँगे और आप दोनों को अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। इस तरह की एनर्जीज है आपके लिए। The other card is ace of swords का कार्ड है। एस ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड यहाँ पर ये इंडिकेट करता है कि बहुत लंबे टाइम तक आप दोनों ने इस रिश्ते में, अ, फ्रस्ट्रेशंस झेली हैं, शायद अब भी आप फ्रस्ट्रेटेड हैं, लेकिन आप डरिए मत, अब आपकी विक्ट्री जो है वो निश्चित है, आपका रिश्ता जीतेगा और आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ही पैशनेट रिलेशनशिप बना पाएँगे, आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ही ज़्यादा खुश रह पाएँगे। इस तरह की एनर्जीज निकल कर आई हैं आपके लिए। तो डेफिनेटली आपको WAIT नहीं करना है, बट हाँ, एक काम जो आपको करते रहना है वो है ये, अपना इनर वर्क कंटिन्यू रखिए, अपना इनर वर्क आप करते रहिए, आप इनर वर्क के ऊपर स्ट्रेस दीजिए, because यहाँ पर डिवाइन गाइडेंस आपको मिल रही है जिसकी वजह से ही आपका रिश्ता ये ठीक होगा। आपको ऐसा लग रहा है कि ये रिश्ता ठीक तभी हो पाएगा जब शायद आप बहुत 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 ज़्यादा हिम्मत दिखाएँगे, पर मैं आपको एक चीज़ बताऊं, आपने ये हिम्मत दिखा दी है, आपने चट्टान के ऊपर फूल खिलाया है। आपको पहले ये काम इम्पॉसिबल लगता था जब आपने ये स्टार्ट किया था, आपने ये जो जर्नी है वो अकेले स्टार्ट की, आपने अपना इनर वर्क किया और उसकी वजह से आपके PARTNER को एनलाइटनमेंट हुई है, जिसकी वजह से उन्होंने भी इनर वर्क किया, लेकिन उनका इनर वर्क कंप्लीट नहीं है, आपका इनर वर्क ऑलमोस्ट कंप्लीट है। तो ये जैसे ही ये इनर वर्क कंप्लीट होगा, आप दोनों का यूनियन पक्की बात है। तो आप WAIT कीजिए अपने PARTNER की। और यहाँ पर पेशेंस का कार्ड है, देखिए आपको रोज़ ये लगता है, डाउट होता है खुद के ऊपर कि पता नहीं ये रिश्ता बनेगा भी कि नहीं बनेगा, मैं अपना टाइम स्पेंड कर रहा हूँ, कर रही हूँ, मेरा टाइम वेस्ट तो नहीं हो रहा है। तो प्लीज़ डरिए मत, डेफिनेटली डेफिनेटली ये रिश्ता बनेगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिए और ये रिश्ता इस तरह से खूबसूरत बनेगा जैसे कि आपने कभी सोचा भी ना हो। ओके, बियॉन्ड इल्यूजन, आपका ये रिश्ता बियॉन्ड इल्यूजन जाएगा। इस रिश्ते में आप दोनों को बहुत ही क्लैरिटी होने वाली है और मुझे ऐसा लगता है कि ये रिश्ता एक सोलमेट टाइप का रिलेशनशिप है और यहाँ पर आप दोनों की सोल्स को प्रिपेयर किया है डिवाइन ने। ओके, चीज़ें स्लो जा रही हैं, ठीक है, कम्युनिकेशन होगा लेकिन थोड़ा सा स्लो है। ये नहीं है कि बहुत इमीडिएट कुछ, लेकिन कहते हैं ना slow and steady wins the race. आपका ये रिश्ता ज़रूर अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचेगा, थोड़ा स्लो चलेगा बट डेफिनेटली पहुंचेगा। आपके इस रिश्ते में आपको नई अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। न-, आप बहुत केयर फ्री होकर आगे बढ़ पाएंगे, आप अपने PARTNER पर फुली ट्रस्ट कर पाएंगे। अभी आपको लग रहा है कि चीज़ें पता नहीं कैसे सेट होंगी, लेकिन जब परमात्मा का हाथ होता है ना सिर पर, तो डेफिनेटली चीज़ें इस तरह से बदलती हैं कि आपको दिखता है कि मिरेकल हो गया है। ओके, उस तरह से चीज़ें आपके लिए बदलेंगी। यहाँ पर तो फूल का कार्ड है, बहुत ही खूबसूरती के साथ आपके इस रिश्ते को एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि आप दोनों एक दूसरे के साथ आगे बढ़ पाएंगे। और यहाँ पर द क्रिएटर का कार्ड है, डिवाइन ऐसा चाहते हैं आप दोनों की फुल एनलाइटनमेंट के बाद आप दोनों का यूनियन होगा। ओके, तो आपको ओवरऑल इस रिश्ते में WAIT करने की ज़रूरत है। इस रिश्ते में अबंडेंस ही अबंडेंस है। बॉटम ऑफ द डेक का कार्ड है, अबंडेंस का कार्ड है। आपकी ज़िंदगी में बहुत खुशहाली आएगी इस रिलेशनशिप से। पास्ट में अगर कुछ भी आप दोनों के बीच में गलत हुआ है तो उसे अपना टेस्टिंग टाइम समझिए। उसे ये मत सोचिए कि डिवाइन ये रिश्ता नहीं चाहते हैं या दूसरा इंसान क्लेवर है, दूसरा इंसान आपको चीट कर रहा है, दूसरा डिसीट कर रहा है। ऐसी कोई एनर्जीज नहीं है। आप अपनी जगह पर सही हैं, वो अपनी जगह पर सही हैं। शायद ये आप दोनों का टेस्टिंग टाइम है, आप दोनों की सोल्स की ग्रोथ हो रही है, उस तरह का ये वक्त है। ओके, और यहाँ पर ये जो बॉटम कार्ड है इसको मैं एक्सप्लेन करती हूँ। Happiness is my birth right. तो यहीं से ही एक आंसर बहुत क्लियर हो जाता है कि इस रिश्ते में खुशियाँ ही खुशियाँ होने वाली हैं, लेकिन थोड़ा सा WAIT करने की ज़रूरत है। आपको MOVE ON करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपके PARTNER के साथ ही आपका यूनियन होगा और बहुत ही खूबसूरती के साथ आप दोनों एक दूसरे के साथ खुश रह पाएंगे, एक स्टेबिलिटी शेयर करेंगे, एक अबंडेंस की एनर्जी शेयर करेंगे, खुश रहेंगे और दुनिया देखेगी कि हाँ, रिश्ता इस तरह से निभाया जाता है। आई होप जिन्होंने पाइल नंबर टू सिलेक्ट किया है उन्हें मेरी रीडिंग पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने नियर वंस के साथ इसे शेयर कीजिएगा। शायद कुछ लोग इस कन्फ्यूजन में हों, आपके नियर डियर वंस, कोई भी ऐसा हो सकता है जो इस कन्फ्यूजन में हो कि ज़िंदगी में क्या करना चाहिए अपने रिलेशनशिप को लेकर, तो उन्हें आसानी हो सकती है, उन्हें एडवाइस मिल सकती है इस वीडियो से। सो, जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए-नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching, see you soon.